तो लो भाई, new creta facelift का भी लॉन्च हो चुका है जिसकी प्राइसिंग स्टार्ट हो रही है इलेवन लाख रुपीज से। वैसे अब ये प्राइस काफ़ी अच्छी है क्रेटा के लिए क्योंकि अब इस गाड़ी में आपको न्यू लुक्स, न्यू इंटीरियर, नए फीचर्स और एक नया इंजन भी मिल रहा है। बट अगर कंपटीशन की बात करें तो मारुति सुजुकी grand vitara ही क्रेटा का मेन राइवल है। अब ऐसा इसलिए क्योंकि grand vitara भी काफ़ी अच्छा पैकेज ऑफर करती है। तो चलिए इस वीडियो में इन दोनों गाड़ियों को कंपेयर करते हैं और पता करते हैं आपके लिए इन दोनों में से कौन सी बेस्ट रहेगी। So now let's start the video. मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं car nation. Start with looks. वैसे तो कंपैरिजन में लुक्स का कोई खास इंपॉर्टेंट रोल नहीं होता क्योंकि लुक्स एक सब्जेक्टिव टॉपिक है, मतलब अपना पर्सनल चॉइस ही मैटर करता है। बट फिर भी एक बार बात करते हैं तो क्रेटा के लुक्स में आपको प्रीमियमनेस एंड फ्यूचरिस्टिक वाली वाइब मिलेगी। वहीं grand vitara का डिजाइन तो काफ़ी नॉर्मल है बट एक ही नज़र में पसंद आ जाती है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और गाड़ी के डायमेंशंस की बात करते हैं। तो grand vitara क्रेटा से पंद्रह एम एम ज़्यादा लंबी, पाँच एम एम ज़्यादा चौड़ी और दस एम एम ज़्यादा ऊंची है। बट व्हीलबेस hyundai creta का ज़्यादा है दस एम एम। मतलब इन दोनों गाड़ियों के डायमेंशंस में जो डिफरेंस है वो बहुत ही मिनिमल है और इससे ना तो गाड़ी के केबिन स्पेस में फ़र्क पड़ता है और ना ही गाड़ी के एक्सटीरियर में। सिर्फ एक जगह फ़र्क पड़ता है और वो है बूट स्पेस, क्योंकि grand vitara में आपको तीन सौ तिहत्तर लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है बट hyundai creta में आपको चार सौ तैंतीस लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है जो कि साठ लीटर ज़्यादा है grand vitara से। वैसे इसके अलावा बाकी चीज़ों में grand vitara ज़्यादा बेटर है। जैसे अगर व्हील्स की ही बात करें तो क्रेटा के बेस वेरिएंट में सोलह इंच के व्हील्स मिलते हैं और टॉप के मॉडल्स में सत्रह इंचेस के। बट grand vitara में आपको बेस वेरिएंट से ही सत्रह इंच के व्हील बेस मिल जाते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस में भी कुछ ऐसा ही सीन है क्योंकि क्रेटा में आपको एक सौ नब्बे एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है और grand vitara में दो सौ दस एम एम का, क्रेटा से बीस एम एम ज्यादा, जो कि बहुत बड़ा तो नंबर नहीं है बट फिर भी ह्यूज डिफरेंस है। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक की बात करते हैं जो कि है इंजन ऑप्शन। तो क्रेटा में आपको तीन इंजन ऑप्शन मिलता है और स्टार्ट होता है one point five litre M P I petrol engine से। ये इंजन गाड़ी को एक सौ पंद्रह P S power and एक सौ तैंतालीस पॉइंट आठ N M torque deliver करती है और ये आती है six speed manual and I V T gearbox के साथ। अब इसके कंपैरिजन में grand vitara में आपको one point five litre K fifteen C petrol engine मिलता है जो गाड़ी को एक सौ तीन P S power and एक सौ छत्तीस पॉइंट आठ एन एम टॉर्क डिलीवर करती है। ऑफ कोर्स इसकी पावर क्रेटा से कम है और ट्रांसमिशन में भी कमी है क्योंकि यहाँ पे आपको five speed manual and six speed automatic gearbox मिलता है। बट एक चीज काफी बढ़िया है, आपको grand vitara में इस इंजन के साथ ऑल ग्रिप का ऑप्शन मिल जाएगा जो कि एक तरह का ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम ही है, पर यह ऑप्शन आपको क्रेटा में नहीं मिलता। इसके बाद क्रेटा में सेकंड इंजन मिलता है one point five litre C R D I diesel engine जो गाड़ी को एक सौ सोलह P S power and दो सौ पचास N M torque deliver करती है। और इसमें ऑफर किया गया है six speed manual and six speed automatic gear box. अब इसके जगह पे grand vitara में कोई डीजल इंजन तो नहीं आता, बट यहाँ पे आपको एक one point five litre petrol with strong hybrid engine मिल जाता है जो एक सौ पंद्रह पी एस की power and दो सौ बाईस एन एम टॉर्क डिलीवर करती है। और यहाँ पे आपको ट्रांसमिशन मिलता है ई सी वी टी जो कि काफी स्मूथ है। तो यहाँ पे भी क्रेटा के डीजल में ही ज्यादा पावर मिलता है, बट एक चीज काफी अच्छा मिलता है grand vitara में इस इंजन के साथ। हमारी गवर्नमेंट डीजल इंजन को लेकर कोई खास ज्यादा खुश है नहीं, तो इस वजह से कहीं ना कहीं कस्टमर्स के मन में एक टेंशन लगा रहता है डीजल कार्स को लेकर। बट ये टेंशन आपको grand vitara के हाइब्रिड इंजन में नहीं है और ऊपर से इसमें आपको माइलेज भी काफी बढ़िया मिलता है। इसके बाद क्रेटा का थर्ड इंजन है one point five litre turbo G D I petrol engine जो गाड़ी को एक सौ साठ horse power and दो सौ तिरेपन एन एम टॉर्क डिलीवर करती है और इसके साथ ऑफर किया गया है seven speed D C T transmission. अब ये इंजन बेस्ट इन सेगमेंट है और इसके कंपैरिजन में आपको grand vitara में कोई इंजन नहीं मिलता। मतलब अगर आपको परफॉर्मेंस चाहिए तब तो आप grand vitara को भूल जाओ, बट अगर आप माइलेज वाले कस्टमर्स हो तब आपको ये देखना चाहिए, क्योंकि creta facelift में जो one point five litre M P I petrol engine आता है उसके मैनुअल ट्रांसमिशन में सत्रह पॉइंट चार के एम पी एल का माइलेज क्लेम किया गया है एंड I V T के साथ सत्रह पॉइंट सात के एम पी एल का। इसके बाद one point five litre C R D I diesel engine जो आता है उसके मैनुअल ट्रांसमिशन में इक्कीस पॉइंट आठ के एम पी एल का माइलेज क्लेम किया गया है एंड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में उन्नीस पॉइंट एक के एम पी एल का। और जो क्रेटा का थर्ड इंजन है one point five litre T G D I petrol engine, वो डी सी ट्रांसमिशन के साथ अठारह पॉइंट चार के एम पी एल का माइलेज क्लेम करती है, जो कि ठीक ठाक है, बट grand vitara में आपको काफी तगड़ा माइलेज मिलता है। grand vitara के जो बेस वेरिएंट में one point five litre K fifteen C petrol engine आता है उसके मैनुअल ट्रांसमिशन में इक्कीस पॉइंट एक एक के एम पी एल का माइलेज क्लेम किया गया है और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में बीस पॉइंट पाँच आठ के एम पी एल का। बट अगर आप grand vitara में सेकंड इंजन ऑप्शन के साथ जाते हो जो कि है one point five litre petrol engine with a strong hybrid technology, तो यहाँ पे ई सी वी टी ट्रांसमिशन के साथ सत्ताईस पॉइंट नौ सात के एम पी एल का माइलेज क्लेम किया गया है। तो ऐसा भी कह सकते हैं जहाँ पे creta facelift की माइलेज खत्म हो रही है वहां से grand vitara की माइलेज स्टार्ट हो रही है। अब आगे बढ़ते हैं और फीचर्स की बात करते हैं। तो देखो भाई, दोनों ही गाड़ियों में आपको भर भर के फीचर्स मिलते हैं, इस वजह से एक एक फीचर्स तो मैं नहीं बता सकता। तो उन फीचर्स के बारे में बात करते हैं जो एक गाड़ी में आती है और दूसरी में नहीं। तो चलिए पहले grand vitara में आने वाले फीचर्स देख लेते हैं जो क्रेटा में नहीं आते। तो वो फीचर्स हैं glove box light, head up display and vanity mirror lamp. अब उन फीचर्स को देखते हैं जो क्रेटा में तो आते हैं बट grand vitara में नहीं आते। तो वो फीचर्स हैं connected L E D D R Ls, Eight way powered driver seat adjustment Grand Vitara में मैनुअल ही आता है। Dual zone climate control, electric parking brake with auto hold, sound system with subwoofer, ten point two five inch digital instrument cluster Grand Vitara में सेवन इंच का ही आता है एंड अडास लेवल टू। तो यही कुछ फीचर्स हैं जिसका डिफरेंस आपको इन दोनों गाड़ियों में मिलता है। इसके अलावा और भी छोटे मोटे डिफरेंसेस हैं बट वो उतना मैटर नहीं करता। अब आगे बढ़ते हैं और वारंटी की बात करते हैं। तो creta facelift में आपको थ्री इयर्स या फिर अनलिमिटेड किलोमीटर्स का वारंटी मिलता है रोड साइड असिस्टेंस के साथ, जिसे आप सेवन इयर्स तक एक्सटेंड भी कर सकते हो। बट grand vitara में आपको फोर इयर्स या फिर फोर्टी थाउजेंड किलोमीटर्स का ही वारंटी मिल पाता है और इसे आप सिर्फ फाइव इयर्स या फिर वन लाख किलोमीटर्स तक ही एक्सटेंड कर सकते हो, जो कि क्रेटा पे मिलने वाले वारंटी के कंपैरिजन में अच्छी नहीं है। चलिए अब गाड़ी के लगभग सभी इंपॉर्टेंट चीजों के बारे में बात हो गई, तो प्राइस देखते हैं और कंक्लूजन के बारे में बात करते हैं। तो creta facelift की प्राइसिंग स्टार्ट हो रही है इलेवन लाख रुपीज से, जो कि top model twenty point one five lakh rupees तक जाती है। और grand vitara की प्राइसिंग स्टार्ट हो रही है ten point seven zero lakh rupees से, जो कि top model nineteen point nine two lakh rupees तक जाती है। जबकि अभी क्रेटा की प्राइसिंग इंट्रोडक्टिव प्राइसिंग ही है, टाइम के साथ गाड़ी की प्राइसिंग और इंक्रीज होगी। तो कंक्लूजन बड़ा क्लियर है, माइलेज वाले कस्टमर्स तो ऑलरेडी grand vitara की तरफ ही जाएंगे, बट अगर आपको रिलायबिलिटी चाहिए अपनी गाड़ी में तब भी आपके लिए grand vitara ही ज़्यादा बेटर है। बट हाँ, creta facelift में जो one point five litre M P I petrol engine आता है वो बड़ा रिलायबल इंजन है, तो उसके लिए भी आप जा सकते हैं। बट अगर आपको प्रीमियम फीचर लोडेड और पावरफुल गाड़ी चाहिए तब तो आपके लिए क्रेटा ही बेस्ट है। तो इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर लिखें। बट अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे ही कंटेंट देखते रहने के लिए।